आज हम बात करेंगे एक विधायक के पौवर की आप हमेशा विधान सभा के चिनाव में वोटिंग करते होंगे और अपने शेत्र के विधायक का निर्वाचन भी करते होंगे क्या आपको पता है कि एक विधायक का क्या धिकार और क्या करतब्बे होता है एक विधायक के पास कितना पावर होता है आज हम आपको इस तर्थि से रुगरू कराने जा रहे हैं विधान सभा की बैठकों और कारेवाहियों में हिस्सा लेने के लिए विधान सभा का सदस्य बनना यानि विधायक होना अनिवारे होता है और विधायक बनने के लिए चुनाओ लड़कर जीतना पड़ता है विधायक देश के रास्टपती के चुनाव में बतार वोटर हिस्सा लेता है यानि कि देश के सरवुच्च पद के निर्वाचिन में आपका विधायक प्रत्यक्ष दोर पर भाग लेता है विधायक अपने विधान सवा शेत्र की बिजली, पानी, शिक्षा, सड़क, आदी की समस्याओं को लेकर किसी भी मंत्री ये अधिकारी से डिरेक्ट बात कर सकता है और इन समस्याओं के समाधान के लिए दवाव भी बना सकता है एक विधायक राज्य सरकार और सरकारी एजनसियों के अलग-अलग कारिक्रमों और उनके अधियतन जानकारियों इम वर्त्मान स्थिती को लेकर डियम, स्डियम जैसे अन्यवर्य प्रशासनिक पतादी कारियों के साथ बैठक कर उनके क्रियान्वेन में मदद करता है यह विधायक के अधिकार शेतर में आता है एक विधायक को शेतर में विकास एवं जनता से जुड़े समस्याओं के समधान के लिए करोड़ों रुपए के फंड अवंटिद किये जाते हैं इस पैसे से वो अपने शेतर के लिए नई-नईयों नय बनाता है सडक, ट्रंसफार्मर, हैंड पंप, आधी लगवाने के अलावा स्कूल कॉलेजों में क्लास रूम, कंप्यूटर रूम, आधी का निर्मान कराना भी एक विधायक के अधिकार में आता है एक विधायक के पास जो सबसे बड़ी पावर होती है वो ये कि वो अपने शेत्र की समस्याओं को विधान सभा में यानि सरकार के समक्ष उटाता है जहां मुख्यमंत्री और तमाम मंत्री बैठे होते हैं एक विधायक जितने मजबूत तरीके से समस्याओं को सदर में उठाता है उतनी ही तेजी से सरकार एक्षन में आती है और उसका समधान करती है हम ये भी कह सकते हैं कि एक विधायक अपने विधान सबा शेतर का वकील होता है इसलिए अपने शेतर से हमेशा योग्य, कर्मठ और जुजहारू विधायकों कोहीं चुनना चाहिए ताकि वो आपकी बातों को काईदे से और बहुत मजबूती से सदन में रख सके धन्यवाद